दोस्तों, एक महिला अपने निजी स्कूल में अपने बच्चे के जन्मदिन पर और उसने ये घोषणा की कि आज जितने भी बच्चे आ जाएंगे उनका सबका फ्री में एडमिशन होगा और उसका इंग्लिश मीडियम स्कूल होता है दोस्तों। और उसने होर्डिंग भी जगह जगह लगवा रखे थे, तो लोग कतार में खड़े होकर उसमें, क्योंकि हर किसी की औकात नहीं होती है जो उसमें एडमिशन करा ले, लेकिन वहाँ पर उसने ये बच्चे के उपलक्ष्य में ये सब कराया था। तो सुबह होते ही वहाँ भीड़ लग जाती है। वहीं उसी कॉलोनी में एक लड़का रहने वाला मजदूरी करता था, अपने छोटे से बच्चे को लेकर के, जिसकी उम्र होती है छः साल, और उसी लाइन में लग जाता है। लोग अपना अपना एडमिशन कराते हैं। उसके बाद दोस्तों जब उसका नंबर आता है तो उसके अंदर जब घुसता है तो जैसे ही वो प्रिंसिपल मैडम को देखता है, देखने के बाद और एक टक देखता ही रह जाता है, उसकी आंखों से झरझर आंसू टपकने लगते हैं। और जैसे ही वो प्रिंसिपल मैडम उस लड़के को देखती हैं तो वो भी देखती रह जाती हैं, उनके भी आंसू टपकने लगते हैं दोस्तों। आखिरकार वो महिला कौन होती है जिसे देख करके और वो लड़का भी रोने लगता है और वो मैडम भी रोने लगती है दोस्तों। तो थोड़ा समय निकाल करके हमारे साथ बना, थोड़ा समय निकाल करके हमारे साथ बने रहिए ताकि आपको कहानी की पूरी जानकारी मिल सके दोस्तों। नमस्कार, प्रणाम, मैं हूं Prem Yadav, जो सच्ची घटना बताने जा रहा हूं दिल्ली कालिंदी विहार की है, जो हम आपको बता रहे हैं। दोस्तों, एक लड़का है, यूपी का रहने वाला होता है, डिस्ट्रिक्ट फिरोजाबाद का, और उसका विवाह होता है, लड़की होती है जिसका नाम शांति होता है। शांति एटा की रहने वाली होती है, उसकी शादी उससे हो जाती है दोस्तों। कहानी बड़ा ही इंटरेस्टिंग है, पारिवारिक कहानी है। थोड़ा समय निकालकर कहानी अवश्य सुनिए। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारा हौसला बढ़ता रहे दोस्तों। जब शांति का विवाह और उस राजेश से हो जाता है, लड़के का नाम राजेश होता है। लेकिन दोस्तों राजेश जो होता है, दो भाई होते हैं, एक छोटा भाई होता है, लेकिन अपनी पत्नी की बात न मान करके अपनी माँ की और बहन की बात मानकर अपनी पत्नी को बिल्कुल तवज्जो नहीं देता था। पत्नी जब दो एक बार आती है, आने के बाद नतीजा यहाँ तक पहुँचता है कि उसकी मारपीट करना, दो चार बार आई, बेचारी ने कहा मैंने क्या कसूर किया है, लेकिन राजेश अपनी पत्नी शांति को हमेशा पीटता ही रहता था। लेकिन दोस्तों यहाँ तक मारपीट करता है कि तब तक जो शांति होती है उसके तीन महीने का गर्भ में बच्चा पल रहा था। यहाँ तक होता है उसकी इतनी पिटाई करते हैं कि वो बेचारी परेशान होकर अपने मायके चली जाती है।
अपने मैके चली जाती है और मैके जा कर के राजेश जो होता है, इसी दौरान बगैर पूछे उसके और वो शादी कर लेता है। इधर जब उसने जाना शांति ने कि मेरे पति ने दूसरा विवाह कर लिया, उधर वो गर्भवती होती है शांति दोस्तों, उसके एक बेटा पैदा होता है। जब बेटा पैदा होता है तो उसके जो पिता हैं वो दिल्ली कालिंदी बिहार में रहते थे और वहाँ उनका मकान था, तो वो वहाँ पहुँच जाती है। अपने छोटे से बच्चे को लेकर दिल्ली पहुँच जाती है दोस्तों, वहाँ जा कर के और बच्चों को ट्यूशन पढ़ाना शुरू करती है। ट्यूशन पढ़ाना शुरू करती है, यहाँ तक ट्यूशन पढ़ा पढ़ा करके उसने कुछ पैसा इकट्ठा किया। उसके पिता एक बहुत बड़े कंपनी के मालिक थे, कंपनी भी चल रही थी और उन्होंने उनकी मदद की। इसके बाद थोड़ी सी जगह खरीदवा के वो इस स्कूल खुलवा दिया जाता है, थोड़ी जगह किराए पर लेती है और यहाँ तक होता है कि उसका जो स्कूल होता है नंबर पहले पर आ जाता है। उस एरिया के जितने भी बच्चे थे उसमें पहले से एडमिशन कराने के लिए और अपने को वहाँ पर नाम लिखवाते थे कि मेरा नंबर कब आएगा, तब नंबर आया करता था दोस्तों। उधर उसके जो बच्चा था वो भी पाँच छः वर्ष का हो चुका था। इधर उसके पति राजेश ने उसका कोई ख्याल नहीं किया, उसने तब तक दूसरा विवाह कर लिया। दूसरा दूसरा विवाह जब कर लिया उसने, करने के बाद उससे भी एक लड़का पैदा हो गया। लेकिन जो उसकी पत्नी होती है घर पे रूबी, वो कुछ समय रहती है और रहने के बाद राजेश को छोड़कर घर का जितना भी माल जेवर था सारा लेकर और वो दूसरे के साथ रफू चक्कर हो जाती है। यहाँ तक होता है कि राजेश इतनी आर्थिक तंगी से गुजरने लगा कि अब वो एक नौकरी खोजने के लिए दिल्ली चला जाता है। इधर माँ होती है, माँ भी खत्म हो जाती है, भाई अलग हो जाता है और वहाँ नौकरी करने लगता है राजेश। अपने छोटे से बच्चे को भी ले जाता है, जब बड़ा हो जाता है छः वर्ष का, उस बच्चे को ले जाता है और अपना जैसा भी कुछ कर रहा था वहाँ कर रहा था दोस्तों। इसके बाद में जो शांति होती है, उस दिन उसके बच्चे का जन्मदिन था, उससे पहले उसने चारों तरफ होर्डिंग बनवा के लगवा दिए थे कि आज हमारे बच्चे के जन्मदिन पर कोई भी एडमिशन कराएगा उसका हम एडमिशन फ्री करेंगे और फीस में भी रिहा करेंगे दोस्तों। और वहाँ पर बहुत लंबी कतार लग जाती है सुबह होते होते लोग, क्योंकि बड़े स्कूल में हर किसी की दम नहीं है, क्योंकि उसमें इतना खर्चा ही था, हाई फाई पढ़ाई लिखाई थी, तो लोग खुश होकर के सुबह कतार में लग जाते हैं। इधर वो राजेश सुनता है कि इतने बड़े स्कूल में फ्री एडमिशन हो रहा है तो मैडम कर रही हैं, तो हम क्यों पीछे रह जाएं, तो वो भी अपने बच्चे को लेकर उस कतार में लग जाता है।
दस पंद्रह बीस एडमिशन होने के बाद उसका नंबर आता है। तो दोस्तों, जैसे ही वो केबिन के अंदर जाता है एक एक करके बुलाया जाता है। जैसे ही एक एक करके बुलाया जाता है, राजेश अंदर घुसता है, जैसे प्रिंसिपल मैडम को देखता है, जो मैडम होती है वो कोई और नहीं होती, राजेश की जो पहली वाली पत्नी होती है, शांति वही बैठी होती है। जैसे ही उसे देखता है, देखने के बाद अपनी नज़र नीचे झुका लेता है और छर छर आँसू ज़मीन पर टपकने लगते हैं। बाहर निकलने की कोशिश करता है, तब तक वो रोक लेती है और उसके अंदर जो लोग होते हैं उन्हें बाहर कर देती है। करने के बाद दोस्तों वो भी कुछ हताश होती है, रोने लगती है। राजेश से पूछती है, राजेश आखिर बात क्या है, आप इस हालत में कैसे हो, यहाँ क्या है सब? तो वो रोने लगता है, लेकिन शांति पूछती है, आखिर बताइए बात क्या है, कारण क्या है, ये सब क्या है? तो वो कहता है कि बस अब यही मत पूछो, जो होना था मेरे साथ हो गया। तुम्हारे जाने के बाद तुम्हारी मैंने कोई तवज्जा नहीं की, आप चली आई, चले आने के बाद मैंने दूसरा विवाह कर लिया और जो शादी हुई थी वो मुझे छोड़कर भाग गई, सारा घर का जेवर माल गहना सब लेकर चली गई और ये बेटा हुआ है, ये मेरा बेटा है, अब मेरा कोई सहारा नहीं है। क्या है, अब इस बच्चे के एडमिशन के लिए आए हैं, आपसे गुहार कर रहे हैं इस बच्चे को भी। तब तक उसका जो बेटा होता है उसी के बराबर का लगभग छः सात वर्ष का, वो भी आ जाता है। वो कहता है, माँ तुम ये कह रही थी कि पापा आएँगे, पापा कहाँ हैं? पापा की याद करके वो बच्चा रोने लगता है। तभी उसके आँसू भर आते हैं आंखों में और शांति इशारा करती है, आपके पापा ये बैठे हैं। दोस्तों दोनों बच्चों को जब आमने सामने देखता है, जैसे राजेश भाग करके अपने पहले वाले बेटे को गोद में उठा लेता है और अपने सीने से लगा लेता है। जैसे ही शांति उस दूसरे बच्चे को देखती है तो उसे अपने हृदय से लगा लेती है, सीने से लगा लेती है और कहती है कि हमारे पहले एक बेटा था, अब दो बेटे हो गए हैं। राजेश गिड़गिड़ाने लगता है। शांति भी कहती है कि हमने पहले बहुत मना किया, तुमने कोई बात नहीं मानी थी, मुझे ठुकरा दिया था, घर से निकाल दिया था, मारपीट की, आपने मुझे कोई तवज्जो नहीं दी। तो राजेश जो होता है दोनों हाथ जोड़ता है और कहता है कि मुझे माफ़ कर दो, मैंने जो जाने अनजाने भूल की है, जो आपको परेशान किया है, उसके लिए मैं क्षमा चाहता हूँ, केवल यही मेरे साथ कर दो, मुझे रहम की भीख दे दो। ये मेरा बालक है, ये आपका है, सब कुछ आपका ही है। अब मैं ये नहीं कह सकता कि मुझे अपना लो, मैं तो मजदूरी करता हूँ, बस यह है कि आपके स्कूल में मेरा बेटा पढ़ता रहेगा, ये भी मेरा बेटा है और आप चिंता मत करो।
तभी ये बात सुनता है राजेश तो शांति उसे धीर बनाती है और कहती है, राजेश, तुमने जो हमारे साथ किया था वो अच्छा नहीं किया था, क्योंकि तुमने हमें ठोकर मार के घर से भगाया था। मैंने आपसे कोई बुरा भला नहीं कहा था, तुमने तो मुझे दर दर का भटका दिया था। कोई बात नहीं है। पति पत्नी दोनों ही गले लग के रोने लगते हैं। दोनों बच्चे बड़े प्यार से माता पिता को अलग करते हैं, छोटे छोटे बच्चे, और कहती है, राजेश अब चिंता मत करो, अगर ऐसी बात है हमारा आपका डिवोर्स नहीं हुआ है तो आज से आप, ये घर आपका है, सब कुछ आपका है और आप यहीं पर रहिए, मगर जो भी हुआ उसे भूल जाइए। तुमने गलती की, गलती मैंने नहीं की। आप अगर भटक कर आ गए हैं, गलती की क्षमा मांग रहे हैं, तो मेरे तरफ से पहले भी क्षमा थी, आज भी क्षमा है। दोस्तों, राजेश शर्मिंदा हो जाता है और पत्नी के आगे उसे झुकना पड़ता है। पत्नी कहती है कोई बात नहीं है, सुबह का भटका हुआ शाम तक घर आ जाता है तो उसे भटका हुआ नहीं माना जाता। दोस्तों, उसी स्कूल में राजेश भी अपने पत्नी के साथ पढ़ाने लगता है और वो स्कूल और उसका उन्नति करने लगता है। गरीब बच्चों का एडमिशन होता है, चॉकलेट दोनों बच्चे बांटते हैं, दोनों बच्चों के जन्मदिन की खुशी में सब लोग बड़ा हर्ष उल्लास से उस काम को आगे बढ़ाते हैं। दोस्तों, पति पत्नी बड़े प्यार से उस जगह पर रहने लगते हैं। दोस्तों दोस्तों हमारी कहानी कैसी लगी आपको कमेंट करके अवश्य बताइए। क्या राजेश की पत्नी शांति ने सही किया और दोनों पति पत्नी ठीक से रहे और ऐसे रहना चाहिए? क्योंकि गलती होती है, गलती पहले करिएगा मत, ताकि आपको इतनी परेशानी मिले। घर परिवार को चलाना है, घर होता है स्त्री के हाथ में, पुरुष कुछ भी नहीं कर सकता। अगर जिस घर में स्त्री नहीं है वो घर हमेशा बर्बाद हो जाता है। हमेशा घर की लक्ष्मी स्त्री होती है। स्त्री को कभी ठुकराइए मत, क्योंकि लोग हमेशा स्त्री को पैर की जूती समझते हैं, लेकिन वो जूती नहीं होती, वो सर की पगड़ी होती है। बगैर स्त्री के इंसान कुछ कर नहीं सकता है दोस्तों। इसलिए लोग ये कह देते हैं कि स्त्री हमेशा पैर की जूती होती है, जूती नहीं होती है। किस कारण से जूती होती है वो मूर्ख लोग कहते हैं दोस्तों। जिस घर में स्त्री नहीं है, अगर स्त्री जिस घर में है वो घर स्वर्ग होता है। स्त्री हमेशा आपकी इज्जत बचाती है, इज्जत करती है और आपके घर को, आपके बच्चे को, आपके परिवार को आगे बढ़ाती है। बढ़ाती स्त्री है, उसे लोग पैर की जूती समझते हैं, ये भूल है। हमारे शास्त्रों में स्त्री को घर की लक्ष्मी कहा गया है, देवी कहा गया है, लोग उसे ठुकरा देते हैं। स्त्री घर की लक्ष्मी होती है, ना ही पैर की जूती होती है, सर की पगड़ी होती है। दोस्तों, इस कहानी को सुनाकर किसी को परेशान करना नहीं है, किसी का दिल दुखाना नहीं है, केवल आप लोगों को जागरूक और सचेत करने का मेरा उद्देश्य है। आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।